हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel Brijesh Kumar tech पर। तो साथ ही इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं EMRS document verification के रिगार्डिंग में। काफ़ी सारे कैंडिडेट के अलग अलग कई कई प्रकार के यहाँ पर डाउट बन रहे थे, तो मैं आप सभी को आ, सब कुछ कंबाइन करके इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो और भी काफ़ी सारे हम यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, जैसे कि जो आ, कुछ कैंडिडेट का यहाँ पे पूछना था, जैसे कि सर हमारा नेम में जो है मिस्टेक है, यानी कि जिसने आप जो एप्लीकेंट है उसके नेम में मिस्टेक हो सकता है या फिर फादर नेम में मिस्टेक हो सकता है, तो उसको आपका क्या कुछ समाधान है मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। साथ ही साथ में एड्रेस, मतलब जब जब कैंडिडेट ने अप्लाई किया था तब कुछ और एड्रेस था, अभी उसका कुछ और एड्रेस है, तो वो कैसे उस उस चीज़ को सही कराया जा सकता है। नेक्स्ट क्या चीज़, मार्क्स सर्टिफिकेट। तो देखिए आप सभी का पास मार्कशीट और सर्टिफिकेट होना तो अनिवार्य है ही है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर जो बीएड के कैंडिडेट हैं जिनका रिसेंटली पास आउट हुआ है, तो उनके पास मार्कशीट तो है लेकिन उनके पास सर्टिफिकेट नहीं है, तो उसके लिए आपके पास क्या सेकंड ऑप्शन है, कैसे आप इस चीज़ को सही करा सकते हैं, मतलब कि वहाँ पे क्या कुछ प्रूफ देना होगा, तो उसको मैं आपको आगे डिटेल से आगे वीडियो में बताता हूँ, ठीक है ना। तो नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे वेटिंग लिस्ट। जी हाँ दोस्तों, वेटिंग लिस्ट के रिगार्डिंग मैं आप सबको आगे बताने वाला हूँ कि वेटिंग लिस्ट जो है कब तक जारी कर दी जाएगी, और कट ऑफ के रिगार्डिंग जो बड़ा प्रश्न बना हुआ है कि हमारी कट ऑफ इस बार कितनी गई है, तो मैं आपको आगे डिटेल से बताने वाला हूँ। और स्टेट अलॉटमेंट, आप सभी को मैसेज आ चुका होगा कि जो है किन कैंडिडेट का यहाँ किस स्टेट में जा करके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया कराना है, ठीक है ना। तो सब कुछ हम यहाँ पर डिटेल्स एक एक करके डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि EMRS के रिगार्डिंग हर इंपॉर्टेंट अपडेट तुरंत आप सभी को इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। बाकी आपका इसके अलावा कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन रह जाता है तो आप सीधा हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, वहाँ से आप सभी को रिप्लाई कर दिया जाएगा, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि देखिए जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है जो आप सभी को वहाँ पर लेके जाने ही जाने हैं वो कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं ना। तो देखिए जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है सबसे पहले एक नंबर पे आपका आ जाता है जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है। जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई किया था वो फॉर्म आप सभी को लेके जाना ही जाना है, ठीक है ना, वो आपका क्लियर हो गया। दूसरा आप सभी का यहाँ पे आ जाता है मार्कशीट, मार्कशीट और साथ ही साथ में आपका जो है सर्टिफिकेट। जी हाँ दोस्तों, आप सबका मार्कशीट और सर्टिफिकेट लेके जाना ही जाना है। तो वैसे तो ऑलमोस्ट सभी के पास में मार्कशीट सर्टिफिकेट रहेगा, लेकिन जो बीएड वाले हैं जो रिसेंटली पास आउट हुए हैं उनके पास अगर सर्टिफिकेट अभी तक नहीं मिल पाया है तो आप इस केस में क्या कर सकते हैं कि आप जो है सर्टिफिकेट की जगह पर प्रोविजनल सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। अपने यूनिवर्सिटी में जाइए, वहाँ पर जो है प्रोविजनल सर्टिफिकेट बनवा लीजिए और उस चीज़ को जब आप यहाँ पर देंगे तो वो मान्य कर लिया जाएगा, ठीक है ना। ये चीज़ आप सभी के यहाँ पे हो गई कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म और दूसरा आप सभी का यहाँ पे जो है मार्कशीट और सर्टिफिकेट लेके जाना अनिवार्य है। तीसरी बात हम यहाँ पर कर लेते हैं, तो तीसरा अपना जो है यहाँ पर आ जाता है कैश सर्टिफिकेट। जी हाँ दोस्तों, तीसरा अपना आ जाता है कैश सर्टिफिकेट। कैश सर्टिफिकेट आप सभी का यहाँ पर जो है वैलिड होना चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी काफ़ी कैंडिडेट्स का ये जो है इसमें क्या रहता है कि डेट इनवैलिड हो चुकी होती है। मतलब किसी किसी का क्या रहता है कि परमानेंट के लिए जो है उनका वैलिड रहता है, लेकिन किसी किसी का कुछ साल के लिए होता है, तीन साल पाँच साल। तो वो आप देख लीजिएगा कि आपका जो है उस साल में अंतराल में आ रहा हो, जो ये अभी प्रेजेंट टाइम चल रहा है उसका आपका वैलिड रहना चाहिए। नहीं वैलिड है तो उसको आप जो है करवाना पड़ेगा, वरना फिर आपके लिए समस्या बन जाएगी।
ये आपकी यहाँ पे तीन चीज़ें हो गई, ठीक है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करने वाले हैं चौथी चीज़। चौथी चीज़ क्या है कि जो लोग यहाँ पर ऑलरेडी जो है यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब में हैं और इधर उनका सिलेक्शन मतलब हुआ है, इधर भी वो ज्वाइन करना चाह रहे हैं, तो उनको वहाँ पर एनओसी देना होगा, ठीक है ना। एनओसी उनके लिए अनिवार्य होगा। और जो पांचवी चीज़ है वो है आप सभी का यहाँ पर रीसेंट पासपोर्ट साइज फ़ोटो। जी हाँ दोस्तों, रीसेंट पासपोर्ट साइज फ़ोटो आप सभी को यहाँ पर लेके जाना पड़ेगा। और अगर बात करें कितने फ़ोटो लेके जाना है तो आपका कम से कम पाँच से छः, मतलब आप छः कर लीजिए, छः कम से कम छः फ़ोटो आप सभी को यहाँ पर लेके जाना ही जाना है, ठीक है। और अब हम बात कर लेते हैं छठे चीज़ की, तो छठा चीज़ आप सभी का यहाँ पर आ जाता है आधार कार्ड। आधार कार्ड तो कॉमन चीज़ आप सभी को पता ही है, आधार कार्ड तो लेके जाना ही जाना, ठीक है। तो ये छह चीज़ें तो मैंने आप सभी को बता दी है, तो आपकी नोट डाउन होनी ही चाहिए, ठीक है ना। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात कर लेते हैं मार्कशीट के रिगार्डिंग में, जो मतलब कि नेम प्रॉब्लम रहता है, जो कॉमन प्रॉब्लम एक प्रकार से आप कह सकते हो नेम प्रॉब्लम, वो एप्लीकेंट का है या फिर फादर का है, किसी का भी हो सकता है, ठीक है ना। तो देखिए नेम प्रॉब्लम अगर आपका है ऐसा मार्कशीट पे, तो आप क्या कर लीजिए, बोर्ड को जाइए, बोर्ड में मतलब कि अप्लाई कर दीजिए संशोधन के लिए, बोर्ड में ऐसा मतलब कि एप्लीकेशन वहाँ पे डाल दीजिए और वो लोग जो है कर देंगे। और अगर नहीं हो पाता है, बाई चांस अगर नहीं हो पाता है किसी कारणवश, तो आप सभी क्या कीजिए कि उसका जो है एक एफिडेविट बनवा लीजिए। अगर नहीं हो पाता है तो एफिडेविट बनवा लीजिए कि हाँ ऐसा ऐसा है, हमारा नेम में जो है चेंजेस है, और तो इसलिए अभी के लिए मतलब टेम्परेरी टेम्परेरी के लिए जो है ऐसा ऐसा हम कर रहे हैं, बाकी संशोधन होने के बाद में हमको ओरिजिनल मिल जाएगा, ठीक है ना। तो आप इसका एफिडेविट जो है दे सकते हैं, आपका स्वीकार कर लिया जाएगा, उसमें बिल्कुल भी परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो बात यहाँ पे आती है एड्रेस चेंज की। देखिए एड्रेस चेंज का भी आप क्या कर सकते हैं कि एफिडेविट बनवा सकते हैं। एफिडेविट आप बनवा सकते हैं कि हमारा जो है हाल ही में यहाँ पर जो है एड्रेस चेंज किया गया है, तो इसलिए हमारा अभी एड्रेस चेंज है, बाद में उसको जो अपडेट करा लिया जाएगा, आधार कार्ड हो या फिर कोई भी ओरिजिनल, कोई भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हो, ठीक है ना। तो आप इन चीज़ का यहाँ पर जो है एफिडेविट बनवा सकते हैं तत्काल अपनी चीज़ों को यहाँ पर वहाँ पर जमा करने के लिए, ठीक है ना। तो ये आपका जो है मान्य कर लिया जाएगा, बिल्कुल भी इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आप सभी को यहाँ पर नेक्स्ट मेन बात बताना चाहूँगा कि देखिए ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं मैंने आप सभी को बताए हैं, ये आप सभी को यहाँ पर ओरिजिनल लेके जाने हैं, ठीक है ना। सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल होने चाहिए, जो जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स मैंने आप सभी को बताए हैं। नेक्स्ट बात यहाँ पे आती है कि आपका जब आपने जो भी वहाँ पर ईमेल आईडी दी थी फॉर्म भरने के टाइम में और जो भी मोबाइल नंबर दिया था, वो आपका यहाँ पर चालू हालत में रहना चाहिए। कोई भी टाइम आपको किसी भी प्रकार का यहाँ पे मैसेज आ सकता है, ठीक है ना। डिटेल के रिगार्डिंग भी आ सकता है कि हाँ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर आपको लेके जाने हैं और, और भी कुछ इंपॉर्टेंट मैसेज आप सभी के पास आ सकते हैं। तो आपका मेल आईडी जो आपने वहाँ पर दिया था और मोबाइल नंबर आप सभी का एकदम जो है वहाँ पर अपडेटेड रहना चाहिए, उसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात कर लेते हैं वेटिंग लिस्ट के रिगार्डिंग में। देखिए वेटिंग लिस्ट के रिगार्डिंग में अभी अभी ये है कि अभी तो आपका सभी का डीवी ही होना है, है ना, अभी डीवी होना है, तो डीवी के बाद में ही इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट आएगी कि हाँ वेटिंग लिस्ट कब निकाली जाएगी, है ना। तो उसके रिगार्डिंग आप सभी को वीडियो मिल जाएगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जैसे ही इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आए तो तुरंत आप सभी को जो है वीडियो मिल जाए, आपको जो है नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है ना। कट ऑफ के रिगार्डिंग अगर हम बात करें यहाँ पर, अगर हम कट ऑफ के रिगार्डिंग यहाँ पर बात करें तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि अभी तो जो है कट ऑफ जो है कैंडिडेट के नंबर के आधार पर ही जो है यहाँ पर अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि हाँ कितनी कट ऑफ बनी है इस बार की, है ना, क्योंकि क्लियर डाटा तो प्रोवाइड किया नहीं गया है EMRS की तरफ से, तो बता दिया जाए तो उसका जो है एक ही रास्ता है कि आरटीआई करके, आरटीआई करके एकदम क्लियर डाटा यहाँ से जो है पाया जा सकता है कि हाँ कितनी कट ऑफ गई है। साथ ही साथ में कट ऑफ यहाँ पर कब तक रिलीज़ होगी, रिलीज़ होगी तो कितनी होगी, मतलब कि कितनी किसकी कट ऑफ रहने वाली है, एकदम वहाँ पर क्लियर डाटा मिल जाएगा आरटीआई के माध्यम से, है ना। ऐसे तो मिल नहीं सकता, बस अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हाँ इस, इस कैंडिडेट की इतनी गई थी, इस कैंडिडेट की इतनी गई थी, उस हिसाब से आप मोटा मोटा एक आंकड़ा लगा सकते हैं, बस उतना ही। तो इसके रिगार्डिंग भी आप सभी को जो है अ, कोशिश रहेगी कि आने वाले कुछ ही अ, दिनों में आप सभी को इसके रिगार्डिंग जो है एक डिटेल वीडियो मिल जाएगी कि हाँ किनकी कितनी कट ऑफ गई है। बाकी आप अपनी तरफ से भी, आपने भी फॉर्म अप्लाई किया है तो आप अपनी तरफ से जो है इस चीज़ को आरटीआई करने की कोशिश कीजिए और जो है इन्फॉर्मेशन पाने की कोशिश कीजिए। नहीं मिलती है तो आप वीडियो तो आप सभी को मिल ही जाएगी, ठीक है ना। तो यही सारी इन्फॉर्मेशन थी। बाकी आपका इसके अलावा कोई भी डाउट, कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप हमें बेझिझक कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, वहाँ से रिप्लाई कर दिया जाएगा। बाकी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।